जब मैं एक साल की थी तब मुझे पोलियो पैलेस इसका अटेक आया था ये लास्टेज में आई हुई है और बहुत इसका जीना कठिन है था बच्पन में जब मुझे पता चला था कि अपन चलने ही पाएंगे अभी कभी तो कोई भी सोचेगा कि वापरे इसके साथ तो फुरूरता हुई है भगवान ने एक ही इनसान को इतना सब क्यों दिया मुझे हमेशा यही लगा है कि हाथ पैर नहीं है तो क्या इतने ज़दा गुन दिया है और आगे बढ़ने का नाम ही जिन्दगी है दोस्तो नमस्ते मैं जिन्दगी के आपका स्वागत करता हूँ इंस्पिरेशनल टॉक्स में हमारे जिन्दगी में कोई समस्य आती है और हम उसे एक्सक्यूज देने में लग जाते है लेकिन आज इंस्पिरेशनल टॉक्स में आपकी मुलाकात कराएंगे एक ऐसे व्यक्ति से जो 88% डिसेबल होने के बावजूद भी एक स्रिष्टम आता है एक कुरुईनी है और सबसे महतोपुरुन एक यशश्वी उद्योजी का है जिन्गों ने अपने होस्लों से ये साबित किया है कि दिसेबलिटी जर्म आप तक पहुचाना यह हमारा मकसद है हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे और इस बेल आइकाउन पर क्लिक करे मेरा नाम रेनुका बिड़कर है, मैं 88% डिजेबल हूँ, मैं उद्ध्योजीका हूँ, मैं आशादीब ग्रोह उद्ध्योग चलाती हूँ, सिंगल मदर तथा और मुझे एक बेटी है, खुद अपंग होने के वज़े से मुझे अपंगों के लिए काम करने की रुच्छी है, इसलिए मैं उनके लिए कार्य करती हूँ, जब मैं एक साल की थी तब मुझे पोलियो प परिश्रम के वज़े से उन्होंने बहुत महनत किये मेरे पीछे, तो मैं आज तक यहां तक पहुची हूँ, उन्होंने मुझे सिखाया कि लाइफ में स्ट्रगल कैसे करना है, तो मेरे आट नो ऑपरेशन हुए है, नो ऑपरेशन होने के बाद भी मैंने एजुकेशन कभी म मेरा बंद नहीं की है, कंटिनेशन में चालू की है, कभी एक्स्क्यूज नहीं दी कि अपरेशन है, तो मैं कुछ पढ़ नहीं सकती हूँ, मैंने अपना ग्राइजुएशन किया है, कंप्यूटर कोर्सेज किया है, और पढ़ते पढ़ते मुझे बोट जादा स्ट्रगल भ oy आपो यह सब होते हुए फड़ाई करो यांनि बहुत मुश्किल होती थी, पहले में कैलिपर अरš चलते थी तो बहुत मुश्किल से ज्ञारिश आती है、 या कुछ होती तो फिस्लते थे या फिर 에게 ब orchestrados पना से या कोई बीस चीजों मैं बहुत slipper sie अगर रहता है तो तकदिफ होती थी चलने में लेकिन फिर बारीश रहे कुछ भी दे मैंने कॉले स्कूल हमेशा अटेन की है और ऐसा लगता है ज़से बच्चे खेलते हैं कुछ भी तो मुझे लगता था कि चलो सब प्लेग्राउंड में खेलते हैं तो अपन क्यों नहीं खे लाँक है तो मैं उसको वही कि Dhaump कर देती थी और सुष्टी थी कि वच्चे घِलरह देख रहे हैं तो मैं उसी में खुशी और बहुत जादा तकलीफ हुई थी उसमें पुरे मुह में चाले आगे थे और एसे कंडिशन में चलना नहीं उठना नहीं एड्मिट थी पूरा बॉड़ी सुजन आ गई थी पूरे इंफेक्शन आ जाता था बॉड़ी में और उपर से मेरा मोबिलिटी नहीं होने के कर जीना कटिन है लेकिन मुझे एक इच्छा सकती है और कुछ लाइफ में करने का ये जजबा है इसलिए मैंने उसको भी डिफिट की है यहने देखा जाए तो एक ही इंसान को पोलियो पैलेसिज भी होना फिर बाकी के चीजों भी फेस करना और कैंसर भी होना ऐसा देखा कोई भी सोचेगा कि वापरे इसके साथ तो प्रूरता हुई है भगवान ने एक ही इंसान को इत्ता सब दिया लेकिन यह मेरा मानना नहीं है मेरा यह मानना है कि जब एक अधिस्टूरंट रहता है जब इंटेलिजन स्टूरंट रहता है तो टीचर उसी को उठा के हमेशा स उसे से एक्सपक्सिक करती एक्षक जाब देगा और जो पर्फेक्ट जवाब देगा तो वो टीचर खुश हो जाती है और उसको परसेंटेज देती है, मार्स देती है, रिवार्ज देती है, तो उसी तरह भगवान ने मुझे चालेंज एक्सेप करने के लिए भेजा है, और मैं जित्ता ये सब कुछ हुआ है, मैं हस्ते हस्ते हमेशा एक्सेप किया है, और आगे भी कुछ भी समस्य आएगे, तो जो जो एक्सेप्प कर सकू हूँ और बता सकू हूँ एक कि भाई जब हम लोग सबसे प्यारे रहते हैं तभी हो हमारी संगषपूर्ण लाइफ करता है और हम किसी से हट के होते हैं तभी हमें यह सब मिलता है तो मैंने यह सब हमेशा पॉजिटिवली लिया है मुझे हमेशा अपने बेटी के साथ अकेली रहती हूँ मेरी बेटी को भी मैंने अपना नाम दिया है तो मैंने यह प्रूफ कर दिया है कि हाथ पर से कोई अपाईज नहीं होता है और यह मैंने खुद को समझाया था बच्पन में जब मुझे पता चला था कि अपन चलने पाएंगे अभी ृव लाइस करो और वही को वही चीज को लेकर आगे बढ़ो और उसी का नाम जिंदगी है जो है उसी को खुशी से बढ़ना चाहिए की कम जञ़ा ओपर नीचे हर इंसान में होता है लेकिन हम्मत नहीं हारते हुई अगे बढ़ना चाहिए ओ अटनी हारना हिम्मत नहीं हा ताकि हमारे पास अगर कोई आता है तो वह मोटिवेट होके जाता है अपने प्रॉब्लेम बूल के जाता है और एसा है कि जहां चाह है वहां रहा है और आगे बढ़ने का नाम ही जिंदगी है खुछ लोग सोचते है कि हम विचारे है हम अपाईजे हमको मदद करो तो मदद कर की बढ़ност किसी से बकाता मिला के चलना उनको भी आना चाहिए आत्मांशंबान से आत्मनिर्बर होके जीना चाहिए यह मैं सोच्ति हूँ इसलिया मैं आगे बढ़ना चाहती हूं ताकि कुछ लोगा का मैं अच्छा कर सकू अपने साथ और हमेशए लोग बोलते कि समाझ हम चलो और जो मैं कर रही हूं मुझे मेहनत का ही पैसा चाहिए किसी से कभी कोई दान या यह चलने सकती है या इसको प्राबलेम है या केली है इसको मदद करो यह मुझे नहीं चाहिए जो भी में प्रोड्स बनाती हूं वह अगर अच्छे क्वालिटी के लोगों को लगते है औ अगर मेरी मदद हो जाएगी तो मैं किसी और की भी मदद करने की इच्छा रखती हूँ तो मुझे सहयोग चाहिए, सहायाता नहीं चाहिए, मुझे दया नहीं चाहिए किसी की मैं जो करती हूँ, उसी को अगर कोई मोटीवेट अगर मुझे करता है तो मुझे लगेगा कि जो मैं मैं श्रम करती हूँ, महनत करती हूँ और जो मेरा होसला है वो और भी आगे बढ़ेगा हमारे होसलों के सामने हर चीज जुपती है सही में, आज रेणों का मैं की कहाने सुनकर एक बात तो जरूर पता चली कि उनकी समस्याओं के सामने हमारी कोई भी समस्या बड़ी नहीं है इतना सब कुछ होने के बावजूद भी वो हर समस्या का दट्कर सामना कर रही है एड़ेंड आपसे छोटी से रिक्वेस्ट थी जो भी कुछ प्रॉडट बनाते हैं हल्दी, मिर्चिया, मसाले आदी अगर आपको लगता है कि वो अच्छी कॉलिटी के है तुम उने जरूर पर्चिस कीजिए शायसे हमारे तरफ से छोटा सा कॉंट्रिविशन उन्हें हो सकता है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनकी कॉंट्रेक्ट डिटेल लिख रहा हूँ आपने कॉंट्रेक्ट कर सकते हैं और हाँ, आपको ये वीडियो कैसा रगा हमें कमेंट करके जरूर बताईए इस वीडियो को लाइक करें और हाँ, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले सब तक, ठैक्यो वेरी मच